Hello and welcome to the studio member. कल के लिए आप लोगों को हम तीन स्टॉक देंगे ट्रेड करने के लिए, तीन, एक और चार, टोटल चार स्टॉक देंगे कल जिसको कि आप ट्रेड करोगे। इन स्टॉक्स में हम बताएंगे आपको कि कल के दिन में किस कलर की कैंडल फॉर्म हो सकती है। सबसे पहला स्टॉक अपने पास ब्रिटानिया है, सेकंड हमारा हिंदुस्तान यूनिलीवर है, थर्ड है हमारा वेदांता और ये है जेएसडब्ल्यू स्टील। ये टोटल चार स्टॉक हैं जिसकी मार्किंग ऑलरेडी हम लोगों ने कर रखी है। जेएसडब्ल्यू स्टील, इसके अंदर कल हम लोग सिर्फ और सिर्फ शॉर्ट सेलिंग करेंगे और कल के दिन में जेएसडब्ल्यू स्टील के अंदर चांस है कि इसके अंदर कल के दिन Red Candle फॉर्म होगी। दूसरा वेदांता, वेदांता के अंदर भी कल के दिन Red Candle फॉर्म हो सकती है। इसके अलावा जो दोनों स्टॉक हैं उसके अंदर ग्रीन कैंडल। अब ये जो हम बोल रहे हैं आपको कि Red Candle फॉर्म हो सकती है, ग्रीन कैंडल फॉर्म हो सकती है, इसका एक्चुअल सेंस क्या है कि आप लोगों को पर्टिकुलर उस स्टॉक के अंदर बाइंग करनी है या सेलिंग करनी है ये पता होना चाहिए। जब हम ये बोल रहे हैं कि वेदांता के अंदर कल के दिन Red Candle फॉर्म हो सकती है तो इसका मतलब ये है कि आप इसके अंदर कल के दिन बाई नहीं करोगे। इसके अंदर कल के दिन हमें सिर्फ और सिर्फ सिर्फ और सिर्फ शॉर्ट सेलिंग देखनी है, इसके अलावा हम कुछ नहीं करेंगे। ये अप साइड का जो लेवल है तीन सौ पंद्रह रुपये अस्सी पैसे का, तीन सौ पंद्रह अस्सी से नीचे की दिशा में हमको ट्रेड करना होगा। प्राइस अगर नीचे की तरफ गिरता है तो तीन सौ पंद्रह अस्सी के नीचे यहाँ से हम लोग शॉर्ट सेलिंग करेंगे इसके अंदर। लेकिन एक बात याद रखना, बाई मत करना। अगर ये स्टॉक बाई का चांस आपको दे रहा है, क्योंकि लेवल के पास में अपने एंट्री के कंफर्मेशन आप ले लेना और शॉर्ट मार देना। जितना भी हमने बताया ना, मिनिमम जो हम टारगेट बताते हैं मतलब उतना मिल ही जाएगा, वो है zero point five percent, hundred and one percent उतना टारगेट मिलेगा। 0.5 एक बार जब प्रॉफिट में आ जाना तो ये अपनी टेक्निक होती है कि वापस फिर उसको लॉस में कन्वर्ट होने देना है नहीं। 0.5 मिल जाए उसके बाद में आप चाहो तो अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल कर लो, या चाहो तो क्वांटिटीज़ उतनी निकाल दो और कुछ क्वांटिटी के साथ में बाकी आगे की क्वांटिटीज़ अपनी होल्ड करो। लास्ट वीडियो में भी हमने बताया था कि 0.5 पर हम इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि फिर आगे की क्वांटिटीज़ या आगे की प्रॉफिट्स जो हम होल्ड करना चाह रहे हैं वो थोड़ा सा, वो थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। फिर उसमें उस तरह की टेक्निक्स लगती हैं, उसमें उस तरह की स्टडी लगती है, रीडिंग लगती है। हमें नहीं मालूम है कि आप रीडिंग में कैसे हो या स्टडी में कैसे हो, क्या आप ज़्यादा बड़े प्रॉफिट्स के लिए अपने आप को होल्ड कर पाओगे या नहीं, क्या पता आप ग्रीडी हो जाओ, क्या पता आप फियर में आ जाओ। मेरा काम है अगर ये स्टॉक ट्रेड करो तो प्रॉफिट में निकलो, तो इतना प्रॉफिट लेकर के चुपचाप बाहर निकल जाना। वेदांता के अलावा जो दूसरा स्टॉक है अपने पास वो है जेएसडब्ल्यू स्टील। जेएसडब्ल्यू स्टील के अंदर हम लोग सिर्फ और सिर्फ शॉर्ट सेलिंग करेंगे कल के दिन इसमें, और यहाँ पर आपको Red Candle फॉर्म होती हुई नजर आएगी वेदांता के अंदर। अगर ये प्राइस ऊपर की तरफ निकला, अगर ये ऊपर की तरफ निकला तो जाने दो। Price seven three eight point seven zero में भी चांस है कल के दिन ये प्राइस आपका एक गैप अप ओपनिंग दिखा दे और यहाँ से आपको सेलिंग का मौका दे, ऊपर की तरफ जाकर के सेलिंग का मौका देगा तो यहाँ से हम लोग शॉर्ट सेलिंग करेंगे। इसके अलावा जो दूसरा इसके अंदर लेवल बन करके आ रहा है वो है सात सौ इकतीस रुपये पंचानवे पैसे and seven three one point zero five. ये दो पॉइंट्स ऐसे हैं जिसके पास से आप लोगों को कल के दिन शॉर्ट सेलिंग करनी है। जोन अपना मार्क करके रख लीजिएगा। इन दो लेवल्स के पास ही आप लोगों को शॉर्ट सेलिंग करनी है। आई होप कि समझ में आ गया होगा। प्राइस अगर अप साइड की तरफ जाता तो यहाँ से आप शॉर्ट सेलिंग करोगे और अगर नीचे की तरफ जाता तो यहाँ से शॉर्ट सेलिंग करनी है, बाइंग मत कीजिएगा।
इसके अलावा दो और स्टॉक हैं और उन दोनों स्टॉक्स के अंदर क्या होगा, जैसे हिंदुस्तान यूनिलीवर, हिंदुस्तान यूनिलीवर के अंदर आप सिर्फ बाइंग करोगे और बाइंग करने का जो पॉइंट होगा, एरिया होगा, वो होगा आज की कैंडल का जस्ट जो लो पॉइंट है, इसके पास से मे भी आपको एक बाइंग अपॉर्चुनिटी मार्केट दिखा। जो दूसरा लेवल है अपने पास हिंदुस्तान यूनिलीवर का, ये वाला पॉइंट, यहाँ से हम लोग इसके अंदर बाइंग करेंगे और या तो फिर प्राइस अगर अप से डाउन साइड की तरफ यहाँ पर आता है और आज के लो के पास से आपको बाइंग के कंफर्मेशन देता है तो आप यहाँ से बाइंग करोगे। ये दो पॉइंट्स हैं जहाँ से आपको बाइंग करनी है, व्यू क्लियर रखना है, बाइंग करनी है सिर्फ, और सेलिंग बिल्कुल भी नहीं करनी है। कल के दिन ब्रिटानिया के अंदर भी हम लोग बाइंग करेंगे, एक ग्रीन कैंडल फॉर्म हो सकती है, एरिया होगा इसके अंदर बाइंग करने का हमारा ये वाला, इसका स्क्रीनशॉट ले करके रख लीजिएगा या फिर ये जो पॉइंट है, प्राइस है, उसको मार्क करके रख लीजिएगा, अपने चार्ट के ऊपर सेव कर लीजिएगा, है ना। यहाँ से सिर्फ बाइंग देखनी है और कुछ नहीं करना है। ओके, सो ये मान करके चलिएगा कि ब्रिटानिया और हिंदुस्तान यूनिलीवर के अंदर कल के दिन ग्रीन कैंडल फॉर्म होंगी और वेदांता जेएसडब्ल्यू स्टील के अंदर कल के दिन Red Candle फॉर्म होंगी। सेलिंग करनी है, किस लेवल से करना है ये हमने आपको बता दिया। टारगेट अब 0.5% लोग चुपचाप मार्केट से बाहर निकल जाओगे, कुछ करना नहीं है फिर। और, और एक बार जो प्रॉफिट कर लेना उसको संभालने की कोशिश करना, अपने पास सेफ रखने की कोशिश करना। और आज के दिन देखिए हमने कोई ट्रेड अपना एग्जीक्यूट किया नहीं है, समझ में नहीं आ रहा था, हमें मज़ा नहीं आ रहा था, सो कोई भी ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं किया। पूरी ऑर्डर बुक आपकी खाली है और पोजीशन बुक में एक भी पैसे का प्रॉफिट नहीं है, नहीं अच्छा लगा था हमको, ट्रेड, ट्रेड मारा ही नहीं, है ना। तो कल के लिए इन चारों स्टॉक्स को रखिएगा एंड देखते हैं कल के दिन इसमें मार्केट किस तरह से रिएक्ट करती है, क्या प्राइस एक्शंस बनते हैं, इसकी अपडेट हम आपको कल के दिन शेयर करेंगे। थैंक्स एंड कल मिलते हैं।